All right, hello everyone. I hope you all are fit and fine and welcome back to my YouTube channel. Children, you all must be aware that we are studying Python. हम लोग Python language में काम कर रहे हैं, Python पढ़ रहे हैं। इसके पहले वाले वीडियोस में हमने बात करी थी Python tokens के बारे में, जिसके अंदर हमने सभी टोकन्स को कवर किया था। आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में वेरिएबल्स के बारे में। ओके, नाउ ये वर्ड आप सबने सुना होगा, स्पेशली मैथ्स में ये वर्ड यूज़ होता है। वेरिएबल का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जिसकी वैल्यू वेरी करे या जिसकी वैल्यू चेंज हो। मतलब ऐसी चीज़ जिसकी वैल्यू वेरी करे या जिसकी वैल्यू चेंज होती है, जिसकी वैल्यू फिक्स्ड नहीं होती। ओके, इस चीज़ को हम बोलते हैं वेरिएबल। ओके, लेकिन अगर हम कंप्यूटर की भाषा में बोलें या कंप्यूटर टर्म्स में बोलें तो जो हमारा वेरिएबल होता है उसको हम बोलते हैं named memory location. Named memory location, ठीक है। Now this named named memory location is used to store the values. Okay, इसके अंदर हम वैल्यूज़ को स्टोर करेंगे। अब वो वैल्यूज़ किसी भी तरह की हो सकती हैं, किसी भी डेटा की, आ, किसी भी डेटा टाइप की हो सकती हैं, ठीक है। इसका छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं। इसको रब कर देते हैं। सपोज़ अगर मुझे कोई वेरिएबल बनाना है, ओके, Python लैंग्वेज के अंदर अगर मुझे कोई वेरिएबल क्रिएट करना है तो मैं कैसे क्रिएट करूँगी। इसकी सबसे अच्छी खास बात यहाँ ये है कि आपको यहाँ पे डेटा टाइप वगैरह देना नहीं पड़ता। ओके, ऑटोमेटिकली वो टाइप ले लेता है। फाइन। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने एक वेरिएबल लिया मार्क्स, ये मान लीजिए मार्क्स एक वेरिएबल है, ठीक है। अब इसको जो हम वैल्यू देंगे वो कैसे देंगे, ये देंगे। तो इसको बोलते हैं वेरिएबल को इनिशियलाइज करना, ठीक है, वेरिएबल को वैल्यू असाइन करना, ठीक। जो भी वेरिएबल है इक्वल टू उसके साथ आप जो वैल्यू देना चाहते हो उसकी वो दे दीजिए। इसी तरीके से नेम, ये दूसरा वेरिएबल है। दूसरा एग्जाम्पल, अगर मुझे पूजा लिखना है तो मैं कोट्स के साथ लिखूंगी, ठीक है। अब तीसरा वेरिएबल, अगर मुझे परसेंटेज लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगी, 78.48, ठीक। तो ये तीन वेरिएबल के हमने एग्जाम्पल्स लिए और तीनों का जो टाइप है वो हमने अलग लिया। टाइप का यहाँ मतलब है डेटा टाइप। इसका जो डेटा का टाइप है वो है इंटीजर। यहाँ पर हमने एक इंटीजर वैल्यू ली है, ओके। इसका जो डेटा का टाइप है वो है स्ट्रिंग, हमने यहाँ एक स्ट्रिंग वैल्यू ली है, ठीक है। इसका जो डेटा टाइप है परसेंटेज का, that is a float value.
Okay, so I hope इतना आपको समझ में आया कि वेरिएबल कैसे लिया जाता है। सिंपली हमें कुछ भी नहीं करना, आपको वेरिएबल नेम लिखना है, this is the variable name equal to and उसको एक वैल्यू असाइन करना है। दूसरा variable equal to and value assign करना है, ठीक है। तो यहाँ आप ये देख सकते हैं कि आप जो वेरिएबल्स असाइन करते हैं वहाँ कोई डेटा टाइप लिखने की ज़रूरत नहीं है। Python की सबसे खास बात यही है कि आप नॉर्मल वेरिएबल लिख के इक्वल टू करके उसको वैल्यू दे दीजिए, ठीक। डेटा टाइप वो अपने आप लेता है, ऑटोमेटिकली लेता है। तो वेरिएबल की डेफिनेशन क्या हो गई, named memory location. Clear. Now हम वेरिएबल्स को किस तरीके से असाइन कर सकते हैं, वैल्यूज़ किस तरीके से दे सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आप ऐसा लिख सकते हैं, A equal to B equal to C equal to value. ये एक तरीका है, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमने सेम वैल्यू असाइन करी है। आप देख सकते हैं हमने सेम वैल्यू असाइन करी है अलग-अलग वेरिएबल्स को, ठीक है। तो हमने क्या किया, same value to multiple variables. Okay, मैंने मल्टीपल वेरिएबल्स को, यानी अलग-अलग वेरिएबल्स जो थे ए बी सी, उन सबको मैंने एक जैसी वैल्यू असाइन करी, सभी को मैंने टेन असाइन करी। तो अगर आपके ऐसे कोई वेरिएबल्स हैं जिन सभी को आप सेम वैल्यू असाइन करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। एक होता है सेकेंड तरीका, ठीक है, this is the second method now. इस मेथड के अंदर हम क्या कर रहे हैं, A comma B comma C equal to ten comma twenty comma thirty. मतलब क्या कर रही हूँ यहाँ पे मैं, ए को जो वैल्यू असाइन कर रही हूँ वो है टेन, बी को जो वैल्यू असाइन कर रही हूँ वो है ट्वेंटी एंड सी को जो वैल्यू असाइन कर रही हूँ वो है थर्टी। मतलब मैंने अलग अलग वेरिएबल्स यानी ए बी एंड सी इनको अलग अलग वैल्यू असाइन करी है, that is ten, twenty and thirty, ठीक। So this is the second way, यानी कि एक तो वो तरीका था जो मैंने आपको इसके पहले बताया, आप ए इक्वल टू टेन लिख सकते हो, बी इक्वल टू ट्वेंटी लिख सकते हो और उसके बाद वाली लाइन में सी इक्वल टू थर्टी लिख सकते हो। एक तो वो हो गया, ठीक है। और अगर आप एक ही लाइन में वैल्यूज असाइन करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे, इस तरीके से करेंगे जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया, A comma B comma C equal to तीन वैल्यूज़ दे दीजिए, जितने भी वेरिएबल्स हैं उतनी वैल्यूज़ दे दीजिए। तो ये क्या हुआ, ये हुआ multiple values Multiple sorry multiple values to multiple variables ठीक है? ये हमारा क्या हुआ? Multiple values to multiple variables so I hope this is clear कि वेरिएबल क्या होता है वेरिएबल को वैल्यू कैसे असाइन करते हैं। ठीक? अब हम पढ़ेंगे इसी वेरिएबल के अंदर एक छोटा सा topic that is dynamic typing dynamic typing dynamic typing का मतलब क्या होता है? अब देखिए, अगर हमको किसी वेरिएबल को कोई वैल्यू असाइन करना है, ठीक है, अगर मैंने लिखा a equal to five और मैंने इसकी वैल्यू प्रिंट करवा दी, मैंने लिखा प्रिंट ए, ठीक, अब उसके बाद मैंने लिखा a sorry yes I am writing a equal to ten right and I am giving print a. तो ऑब्वियसली यहाँ पर हमको जो आउटपुट मिलेगा, यहाँ पर जो हमको आउटपुट मिलेगा ए की वैल्यू हमें क्या मिलेगी? फाइव और यहाँ हमें ए की वैल्यू क्या मिलेगी? टेन ठीक है? तो एक प्रोग्राम के अंदर आप देख सकते हैं, ये हमारा प्रोग्राम है और प्रोग्राम के अंदर हम ये कह सकते हैं कि ए की वैल्यू थी जो पहले थी वो फाइव थी और बाद में हो गई टेन। तो जब आप यहाँ आपने यहाँ पे जब ए की वैल्यू प्रिंट करी तो आपके पास वैल्यू आई फाइव, जब आप यहाँ ए की वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू आई टेन। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो प्रोग्राम रन हुआ, रन होते टाइम पहले उसकी वैल्यू थी फाइव और फिर उसको वैल्यू, नई वैल्यू असाइन हुई टेन, यानी ए वेरिएबल को ही पहले फाइव थी फिर टेन वैल्यू असाइन हुई, तो ये कर सकते हैं। इसी चीज़ को बोलते हैं डायनामिक टाइपिंग, यानी कि रन टाइम पे या एग्जीक्यूशन टाइम पे आप वेरिएबल को नई वैल्यू दे रहे हो तो वो काम करेगा, ठीक है, और वो नई वैल्यू को असाइन कर लेगा और उसी के अकॉर्डिंग वर्क करेगा। So this is called dynamic typing, मतलब रन टाइम पे आप वैल्यू असाइन कर रहे हो वेरिएबल को, ठीक। So I hope this is clear. Right, मैं यहाँ से अपने पाइड्रॉइड थ्री ऐप को ओपन कर लेती हूँ। Just as you can see, अब हम अपने सारे प्रोग्राम्स हम पाइड्रॉइड थ्री ऐप में बनाते हैं, ठीक है। तो चलिए मैंने इसको ओपन कर लिया है। अभी मैं वेरिएबल्स ले लूँगी। As you can see, a equal to five, b equal to ten and c equal to fifteen, ठीक है। अब अगर मैं इनकी वैल्यूज़ को प्रिंट करवाना चाहूँ तो मैं कैसे कर सकती हूँ? Print a, same way print b As you can see तो आप देख सकते हो कि मैंने कोई भी डेटा टाइप नहीं दिया है ओके एंड प्रिंट सी ठीक, मैंने कहीं पे भी कोई भी डेटा टाइप नहीं दिया, मैंने तीनों ए बी सी तीनों जो वेरिएबल्स हैं उनको मैंने इंटीजर वैल्यू असाइन कर दिया, बिल्कुल एज सिंपल एज that और तीनों को मैंने प्रिंट करवा दिया। तो ये देखिए मेरे पास क्या वैल्यूज़ आ गई, फाइव टेन एंड फिफ्टीन, बहुत ही आसान, ठीक। इसी तरीके से अगर मैं बी को कोई स्ट्रिंग वैल्यू देना चाहूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर अपन हेलो देना चाह रहे हैं तो अपन दे सकते हैं, एंड इसको कोई फ्लोटिंग वैल्यू देना चाहे तो दे सकते हैं। तो इसको जब अपन प्रिंट करवाएंगे तो आप देख सकते हो ए की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई हेलो, सी की वैल्यू आ गई fifteen point seven eight nine, ठीक। तो इस तरीके से आप ये चीज़ें कर सकते हैं। Now what I want to say is, अब मैं आपको सिखाऊंगी कि how to assign same value to the multiple variables, same value to the multiple variables, ठीक है। तो हमको क्या करना था, A equal to B equal to C and equal to करके कोई भी वैल्यू दे दो, ठीक है। मैंने ए, बी और सी तीनों को बराबर सेम वैल्यू दी है। ये क्या था हमारा, assigning the same value to multiple variables. और इन तीनों को प्रिंट करवा के देखते हैं अपन। तो देखिए क्या आया, ए की वैल्यू आई 89, बी की वैल्यू आई 89, सी की भी वैल्यू आ गई 89, मतलब तीनों को सेम वैल्यू असाइन हुई है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे assigning the different value to multiple variables like a comma b comma c, ठीक है, a comma b comma c, इनको मैं क्या वैल्यू असाइन कर रही हूँ, मैं वैल्यू असाइन कर रही हूँ ten comma twenty comma thirty, ठीक है। I hope this is clear. अभी ध्यान से देखिए मैंने इसको क्या किया है, मैंने ए, बी और सी तीनों को अलग-अलग वैल्यू असाइन करनी है। ए को टेन देना है, बी को ट्वेंटी देना है और सी को थर्टी देना है। तो कैसे लिखोगे, सभी वेरिएबल्स को कॉमा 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 करके लिख लो और इक्वल टू करके वैल्यूज़ दे दो उनकी। तो देखिए क्या आया, ए की वैल्यू आ गई टेन, बी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी, सी की वैल्यू आ गई थर्टी। क्लियर। तो ये था पूरा कॉन्सेप्ट हमारा वेरिएबल्स का कि वेरिएबल क्या होता है, उसको वैल्यू कैसे असाइन करते हैं।